नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। Narendra Modi तीसरी बार प्रधानमंत्री पद के लिए शपथ ग्रहण कर चुके हैं, लेकिन इस बार जो बीजेपी को बहुमत की जरूरत थी, इस बार बीजेपी उस बहुमत के आंकड़ों के आसपास भी नजर नहीं आई और इस बार एनडीए के बूते जो है, एनडीए की सरकार बनी है। हालांकि बीजेपी को उतनी बहुमत मिली नहीं है, लेकिन अगर थोड़ा बीजेपी के इतिहास को जानने की कोशिश करें तो ये पहली बार नहीं है जब एनडीए की मदद से बीजेपी की सरकार केंद्र में बन रही है। इससे पहले भी जब इससे पहले भी जब atal bihari vajpayee प्रधानमंत्री बने थे तो उन्होंने भी एनडीए के बहुमत से ही जो है सरकार बनाई थी। आइए थोड़ा बीजेपी के इतिहास को जानने की कोशिश करते हैं। समय के साथ हालात बदलते रहते हैं। Narendra Modi अपने राजनीतिक जीवन में पहली बार गठबंधन सरकार का नेतृत्व करेंगे। गुजरात में सीएम रहते उन्होंने इसकी कभी नौबत नहीं आई। प्रधानमंत्री बने तब भी 10 साल तक उन्हें अपने दम पर सरकार बनाने का पूर्ण बहुमत मिला। भाजपा को 2014 में दो हज़ार बेरासी सीटें मिली तो 2019 में 303 सीटें हासिल हुई, जो बहुमत के दो सौ बहत्तर के आंकड़ों से अधिक थी। Narendra Modi के कार्यकाल में ये पहला मौका है जब भाजपा को बहुमत से 30 सीटें कम मिली है। भाजपा की झोली में इस बार 242 सीटें ही आई है। एनडीए के सहयोगी दलों ने भाजपा का साथ दिया और Narendra Modi के नेतृत्व में तीसरी बार सरकार बनाने की सहमति दे दी। लेकिन आपको बता दें, इससे पहले atal bihari vajpayee ने देश के 10वें प्रधानमंत्री के रूप में तीन बार गठबंधन की सरकार चलाई थी। उनके ही कार्यकाल में एनडीए की नींव भी पड़ी। पहली बार उन्नीस सौ छियानवे में उन्होंने पीएम पद की शपथ ली, लेकिन बहुमत के आंकड़े से दूर रह जाने के कारण उनकी सरकार तेरह दिनों की ही मेहमान रह पाई। उनका दूसरा कार्यकाल उन्नीस सौ अंठानवे से उन्नीस सौ निन्यानवे तक यानी तेरह महीने का रहा। अलबत्ता उन्होंने तीसरे कार्यकाल में उन्नीस सौ निन्यानवे से दो हज़ार चार तक पूरी अवधि की सरकार चलाई। वाजपेयी सरकार के समय भी टीडीपी के चंद्रबाबू नायडू और जेडीयू के nitish kumar एनडीए के भरोसेमंद साथी रहे। अब Narendra Modi गठबंधन की सरकार बनाने जा रहे हैं तो इसमें इन दोनों सहयोगियों का न सिर्फ महत्वपूर्ण योगदान है, बल्कि सरकार में उनकी भूमिका भी उतनी ही महत्वपूर्ण रहने की उम्मीद है। Narendra Modi अब गठबंधन की सरकार बनाने जा रहे हैं तो उन्होंने साथियों की भावनाओं और भागीदारी का भी ख्याल रखना पड़ेगा। उन्हें इसके लिए atal bihari vajpayee की सरकार के समय के फॉर्मूले को ध्यान में रखना जरूरी होगा। ये बात इसलिए कि पिछले दो कार्यकाल में Narendra Modi ने सहयोगियों की भावनाओं का ख्याल नहीं रखा।
nitish kumar दो मंत्री पद की मांग करते रह गए, लेकिन मोदी ने उन्हें नहीं दिया था। मोदी सरकार के पहले कार्यकाल में सात फ़ीसदी मंत्री सहयोगियों दलों के थे तो उनके तो उनके दूसरे कार्यकाल में ये संख्या घटकर तीन फ़ीसदी पर आ गई थी। 2014 में मोदी मंत्रिमंडल में इकहत्तर मंत्री थे, जिनमें महज पाँच ही मंत्री सहयोगी पार्टियों के थे। 2019 में मोदी के साथ 20 सहयोगी दलों के बावन सांसद थे, लेकिन उनमें सिर्फ़ दो लोगों को ही मंत्री बनाया गया। अटल बिहारी वाजपेयी को अगर जेडीयू नेता और bihar के सीएम nitish kumar शिद्दत से याद करते हैं तो इसकी वाजिब वजह भी है। वाजपेयी ने गठबंधन सरकार में अपने सहयोगियों का खास ख्याल रखा था। उनके तेरह दिनों के पहले कार्यकाल की बात छोड़ दे तो बाकी के दो कार्यकाल में उन्होंने सहयोगी दलों से 25 से 29 फ़ीसदी तक मंत्री बनाए। उन्नीस में जब वो दूसरी बार प्रधानमंत्री बने तो मंत्रिमंडल में छियासी लोगों को जगह दी। इनमें 25 मंत्री सहयोगी दलों के थे, यानी सहयोगी दलों की मंत्रिमंडल में हिस्सेदारी 29 फ़ीसदी थी। तीसरी बार वाजपेयी जब पीएम बने तो तिहत्तर संसदीय मंत्रिमंडल में 18 मंत्री पद सहयोगी दलों के दिए, यानी मंत्रिमंडल में सहयोगी दलों की भागीदारी 25 फ़ीसदी रही। तो देखिए, पहली बार नहीं है जब बीजेपी को बीजेपी को बिना पूर्ण बहुमत की सरकार चलानी पड़ रही है। इससे इससे पहले atal bihari vajpayee ने बीजेपी को पूर्ण बहुमत नहीं मिलने के बाद भी केंद्र में सरकार बनाई थी। हालाँकि Narendra Modi को जो है अब अटल बिहारी वाजपेयी के फॉर्मूले पर ही काम करना पड़ सकता है, क्योंकि जिस तरीके से अटल बिहारी वाजपेयी ने अपने गठबंधन को जोड़ कर रखा, यही तमाम जो चुनौती है वो Narendra Modi के सामने है कि वो किस तरीके से अटल बिहारी वाजपेयी के फॉर्मूले पर काम करते हैं। फ़िलहाल आपकी इस वीडियो पे क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएँ और ऐसी ही तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहें News4Nation.